नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
दिग्गज एक्ट्रेस डिंपल कपाड़िया ने राजेश खन्ना से अलग होने के बाद दोबारा इंडस्ट्री में वापसी की। हालाँकि उन्होंने राजेश खन्ना को कभी तलाक नहीं दिया। सुपरस्टार की जिंदगी के आखिरी वक्त में डिंपल उनके साथ रही। इंडस्ट्री में वापसी करने के बाद डिंपल ने अपनी शादी और राजेश खन्ना के साथ अलगाव के बारे में खुलकर बात भी की थी। उन्होंने ये भी बताया कि राजेश खन्ना अपने घटते चार्म के कारण इनसिक्योर रहने लगे थे। डिंपल ने फिल्म मास्टर जी के बारे में बात करते हुए श्रीदेवी के साथ राजेश खन्ना की केमिस्ट्री को लेकर टिप्पणी की थी। उन्होंने ये भी कहा था कि राजेश को ऐसे रोल नहीं करने चाहिए जो उन पर सूट नहीं करते हैं। उन्होंने कहा था, आजकल की सबसे बेहतरीन हीरोइन श्रीदेवी है, वो बाकियों से मीलों आगे हैं और मैं उनकी बहुत बड़ी फैन हूँ। अगर आप मुझसे पूछें कि मेरी पसंदीदा एक्ट्रेस कौन है तो जवाब बहुत आसान होगा, श्रीदेवी। डिंपल ने आगे कहा, वो नंबर वन है। इस फिल्म में श्रीदेवी के साथ डिंपल के हस्बैंड राजेश खन्ना ने भी काम किया था, जो श्रीदेवी से उम्र में काफी बड़े थे। अपने पति के बारे में बात करते हुए डिंपल ने कहा था, वह इन दोनों बहुत मोटे और बुढ़े हो गए हैं, वो गंजे भी हो रहे हैं, वो ऐसा बचकाना रोल कैसे कर सकते हैं। वो एक शानदार एक्टर हैं जिन्हें उसी तरह के किरदार निभाने चाहिए जो उन पर सूट करते हैं।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।